हेले इवरोण कैसे आप सब एक बार पुना हासी कोचिंग क्लासेस पर सोगा थे लगातार आपके कमेंट्स आ रहे थे कि सर अफिसेल लेटर नहीं आया है कि कब से ये आनलाइन जो है परिष्छा फॉर्म भरा जाएगा जो भी बच्चे पूराख है मतलब सफिलमेंटरी है त से बीस मई तक भरेंगी अब यहां पर सबसे बड़ी बात यह है कि ऐसे बच्चे जो सफिलमेंटरी है जिनका नंबर कम है एक दो नंबर से पीछे है तो रिटोटलिंग का फॉर्म एपलाई किये हैं तो सुचते हैं कि सर रिटोटलिंग के फॉर्म के बार दिए हम पास हो जाते तो फिर पेपर नहीं देना होगा तो हम क्या करें कैसे करेंगे कब तक में रिजल्ट आ जाएगा सबसे बड़ी बात यहां पर है कि रिजल्ट कब तक आएगा चूकि आपका 24 तारीक को रिजल्ट आया तो 24 में दिया पंद्रह जोड़दुत लगभग गया है 9-10 तक तो आपका रिटोटलिंग का फॉर्म बरा जाएगा यानि 8 तारीक तक तो फिर भी रिटोटलिंग का फॉर्म बरा जाएगा इसके बाद रिटोटलिंग के बाद 15 दिन बाद रिजल्ट आ जाएगा कुल मिला करके माई के लास्ट में माई के लास्ट में रिजल्ट आ जाए लेकिन पुनरगर्णा के फलसुरूप जो भी पुनरगर्णा में फार्म एपलाई किये हैं उनका प्रणाम परिवर्तित होता है तो इस योजना का लाप प्राप्त करने वाले छात्र परिच्छा प्रणाम होने के एक दिवस पूर्व तक साथ छे दोहजार चौबिस तक परि रिटोटलिंग का फार्म एपलाई की हैं पास हो जाएंगे तो फिर हम पेपर क्यों देंगे तो हम ऐसे में परिच्छा फार्म भरें की ना भरें तो भाई साब आपको परिच्छा फार्म भरने की जरुत नहीं है माली जए 24 नंबर से पासिंगे 23 नंबर से पासिंगे आप आप exam के एक दिन पहले तक form apply कर पाएंगे यह सबसे महात्पूर अपडेट थी बच्चो ठीक है जो आप 10th class में दी है तो 2 subject का supplementary बाना जाता है तो 2 subject का form apply करें और यदि आप 10th class sorry 12th class में 10th का हमने कहा 2 subject और 12th class में 10th class में 10th class में 2 subject धाम रखेगा और 12th class में आपका 1 subject का supplementary माना जाता है तो यही अपडेट था बच्चो आप लोगों के लिए और यहाँ पर साहब बोला गया है कि यहाँ पर स्वैम MPR line या कियोस्क पे जाकर के है ना आप अपने पूरा का जो है विशय लेकर के जाएं और अपना form बरें आप mobile से नहीं भरें यदि गलत होता है तो फिर आप स्वैम जिम्मेबार होंगे यहाँ पर फीस जो है 500 रखी गई है और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपका है 500 रुपए फीस है एक सब्जेक्ट का है यदि दो सब्जेक्ट में तो एक हजार लगेगा और यहाँ पर परिच्छा सुल के अत्रिक जो आपका आपका जानकारी था मुख रूप से यह आज अपडेट देने का अताथ पर यह था कि भाई साहब कोई बच्चा जो सफल्मेंटरी है उसका रिजल्ट कवाएगा तो क्या होगा अब कुछ बोलेंगे सर कॉलेज के लिए क्या होगा कॉलेज बेडिविशन ले पाएंगी नह भाग नहीं ले पाएंगे फर्स्ट कॉंसलिंग में बिल्कुल भाग नहीं ले पाएंगे और आपके आप पूरा क्या फेल हैं तो यह तो क्लियर समझेए कि आपकी रिजल्ट कमी है तो बड़े कालेज तो मिलने सकते हैं तो वही चीज आपको जब एडिशन लेना होगा हो हुआ के पर देख सकते हैं प्रवेश पत्र का प्रवेश पत्र की बात कर रहे हैं जो पूरा कौई नहीं डाले हैं लेकिन जो supplementary है और retotaling का form apply किये हैं उनको तुरंत मिल जाएगा कोई दिक्कत नहीं आप form apply करोगे आपको तुरंत वहाँ पर रोल नमबर आपको सब कुछ मिल जाएगा कि यहाँ आपको यहाँ पेपर देने जाना है तो आप परसा नहूं बिलकुल निश्चिंत रहें सब भ